रूसी उक्रेन जंग का आज 41 वा दिन है रूसी सेना धीरे धीरे युक्रेन के कुछ लाकों से पीछे हट रही है जिसके बाद इन जगों की तबाही का मंजर सामने आ रहा है बूचा शेहर में रूसी नर्संहार के बाद जगा जगा विक्री लाशों ने पूरी दुनिया को जोर कर रख दिया है उधर युक्रेन के प्रोजीक्यूटर जेनरल का कहना है कि बूरोडयां का शेहर के हालाइद भूचा से भी बत्तर है आलाकि उन्होंने मरने वालों का आकरा नहीं दिया है रास्तान के करॉली में भड़की हिंसा की चलते इलाके में तनावपूर निस् अमीती का गठन किया है समीती में विधागी तेंदर सिंग रफीक खान और करॉली के जिला प्रभारी ललित यालप शामिल है पैनल करॉली का दौरा करेगा और अपनी रिपोर्ट रास्तान प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी को सौपेगा हिमाचल के मंडी में आमाल में रोड शो होने जा रहा है पहार पर धारू चलाने के लिए पार्टी के राष्ट्र संयोजक एवं दिल्ली के मुक्रमति अर्विंद केजरिवार घोशनाव की जड़ी लगा सकते हैं दिल्ली वो पंजाब मॉडल से हटकर हिमाचल में केजरिवार टूरिजम और बागवानी के लिए बड़े अरान कर सकते हैं मंगलवार को संसद में कॉंग्रेस संसद ये दल की बैठक कुई जहां पार्टी अधर सोनिया गांधी ने हर लेवल पर एकता और लचीने पन पर जोड दिया पार्टी से खपा चल रहे नेताओं को भी सोनिया ने इशारा दिया कि वे जल के लिए हैं बिल्को लेकर तीन मुन कॉंग्रेस ने मोधी सरकार से मांग की है कि बज़सत्र के समाप्त होने से पहले महिला आरक्षन विधायक पेश कर लोगसभा और विधानसभा में एक तिहाई सीचे महिलाओं के लिए आरक्षित की जाए जमु कश्मीर में पिछले 24 गंटों में चार आतंकी हमले हुए इन हमलों में एक जवान शहीद हो गया जबकी एक जवान जपनी है मैं यहन हमले में एक कश्मीरी पंडित चार मज़जू घायल है यह हमले कश्मीर के पुलवामा शोपिया और स्री नगर में हुए भागना कोर्णावारिस महामारी के मामलों में लगतार गिरावर दर्ज की जा रही है, नए केस 1000 के आसपास आ रहे है देश में 24 गंटों में 795 लोग की कोर्णावार सिपोर्ट पॉजिटिव आई है, महीं 1280 मरीज रिकावर हुए है, इस दौरान 98 लोग की मौत हुई है दुनिया भर में कोर्णावारिस के मामले बढ़ कर 49 करोर 28 लाग हो गया है, इस महामारी से अब तब कोल 60 लाग से जाधा लोग की मौत हो चुकी है, जबकि 11.3 एक अरब से जाधा लोग का वैक्सिनेशन हुआ है यहां अकरे जौन्स अपकंस यूनिवर्सिटी ने साधा किये है IPL के तेरवे मुकाबले में आज शाम सारे साथ बजे से रोयल चालेंजर्स बैंगलूरू का सामना रास्थान रोयल्स से होगा एक तरफ RCB के लिए बत और कप्तान फाफ दुपले से होंगे दूसरी तरफ आरार की तरफ से संजू सैमसन मौर्चा समालेंगे यह मुकाबला मुंबई के वानखेरे स्टेडियम में खेला जाएगा देश के सबसे गर्म 17 शहरों में मध्यप्रदेश के आश्चहर श्रामिल है मध्यप्रदेश में इस बार भीशन गर्मी पढ़ने वाली है मौसम केंद्र भुपाल के अनुसार इस बार गर्मी में और सथ से 2-3 डिगरी अधिक तक ताप मांग जा सकता है सबसे अधिक गर्मी गौालियर, छदरपूर, रीवा, खंडवा, खरगौन और बुर्हानपूर में पढ़ेगी